हेलो फ्रेंड्स, मैं Cook with Meena. आज मैं बनाने जा रही हूँ एक कप पोहे से पूरे परिवार के लिए एकदम सॉफ्ट और हेल्दी नाश्ता। ये तुरंत बन के तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। इस, इस पोहे से फ्रेंड्स ये नाश्ता एकदम जालीदार बन के तैयार होगा और इतना टेस्टी सॉफ्ट बनेगा फ्रेंड्स कि इसे आप बार बार बनाकर खाना चाहेंगे। इसे आप एकदम आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये नाश्ता एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है और एकदम जालीदार बनता है। तो आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाकर ट्राई करें। अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी जो भी नई वीडियो आए वो सबसे पहले आपके तक पहुँचे। तो चलते हैं फ्रेंड्स इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे एक कप पोहा ले लिया है, इसे चुड़वा भी बोलते हैं। तो इसे हम इस बाउल में डालेंगे। चूड़े को हम पहले धो लेंगे। इसे फ्रेंड्स हम दो तीन बार पानी डाल के धो लेंगे और इसका सारा डस्ट हटा लेंगे। इस तरीके से इसे हम रगड़ रगड़ के धो लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो पोहे को मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है धो के। अब हम यहाँ पे दूसरा बॉल लेंगे। तो हमने यहाँ पे एक बॉल ले लिया है। अब हम फ्रेंड्स यहाँ पे एक कप सूजी ले लेंगे। आप यहाँ पे कोई सा भी सूजी ले सकते हैं, बारीक वाली या फिर मोटी वाली। अब हम फ्रेंड्स उसी कप से नाप के एक कप बटर मिल्क ले लेंगे। अगर आपके पास बटर मिल्क ना हो, इसे छाछ भी बोलते हैं फ्रेंड्स, अगर आपके पास बटर मिल्क ना हो तो आप इसके जगह आधा कप फ्रेश दही भी ले सकते हैं। अब हम इसमें अच्छी तरह से डाल के इसे मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसे हम 10 मिनट के लिए फूलने के लिए रेस्ट पे रख देंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं दोनों चीज़ अच्छी तरह से फूल चुकी है। अब हम इसे मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे। तो हमने यहाँ पे सूजी को इसमें ऐड कर लेना है और हमने यहाँ पे इसे भी ऐड कर लेना है। हमने यहाँ पे पोहे को भी डाल लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे हम पीस के इसका पेस्ट बना लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो हमने यहाँ पे पेस्ट को पीस के तैयार कर लिया है। तो हमने इसे इस तरीके से एकदम पेस्ट बना लिया है। इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। इसी तरह से हमें इसे पीस के तैयार करना है फ्रेंड्स। और जो बाकी का बचा हुआ है उसे भी हम इसी तरह से पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स ये बैटर बनके तैयार हो गया है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे।
तो हमने यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें खाने वाला सोडा ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पे सबसे छोटा चम्मच जो होता है हाफ टी स्पून उसे ले लिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें एक ही डायरेक्शन में घुमाना है और इसे हमें बहुत ज़्यादा फेंटना नहीं है। ये नाश्ता फ्रेंड्स एकदम जालीदार बनके तैयार होगा। तो चलते हैं इसे बनाने के लिए। इस तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, बैटर एकदम अच्छी तरह से बना हुआ है। हमें इसी तरह से इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए। तो अब हम पैन की तरफ चलते हैं। तो हमने यहाँ पे नॉनस्टिक पैन ले लिया है। पैन गर्म हो चुका है। अब हम पैन में बैटर को ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच बैटर ले लिया है और इसे हम इस तरीके से करके फैलाएंगे। और इसे हम कवर कर देंगे और आंच को हम इस टाइम लो मीडियम आंच पे इसे पकाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो ये अच्छी तरह से पक चुकी है। अब हम ढक्कन हटा के इसे निकाल लेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स एकदम जालीदार बनके तैयार हुआ है। इसे हम पीछे के साइड से भी दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स इसे हम प्लेट में रखेंगे। इसी तरह से हम बाकी का भी बना के तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट सी अप्पम बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे एकदम जालीदार अप्पम बनके तैयार हुआ है, एकदम सॉफ्ट अप्पम बना है फ्रेंड्स। तो अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो आपका भी इसी तरीके से एकदम जालीदार अप्पम बना के तैयार कर लेंगे। अगर आपको भूख लगे और कुछ अच्छा खाने का मन हो फ्रेंड्स तो इस तरीके से आप जल्दी से बना के पोहे का अप्पम तैयार कर सकते हैं। इसे हमने जिस तरीके से बनाया है फ्रेंड्स, अगर आप उसी तरीके से बनाएंगे तो आपका भी अप्पम इसी तरह से बनके तैयार होगा। तो ये एकदम सॉफ्ट अप्पम बनके तैयार हुआ है फ्रेंड्स, इतना सॉफ्ट अप्पम बना है। तो आपका भी अप्पम इसी तरह से बनके तैयार होगा। इसे मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, कितना सॉफ्ट और जालीदार अप्पम बना है, देख सकते हो। इसे आप नारियल का चटनी या फिर मूंगफली का भी चटनी बना के खा सकते हैं। इसे आप किसी के भी साथ खा सकते हैं। ये इतना टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, ये एकदम आसानी से बनके तैयार हो जाता है फ्रेंड। तो अगर आज की रेसिपी हमारी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इसी तरह से फ्रेंड्स मैं आपके लिए नई नई रेसिपी लेके आते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।